जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा है Pranita got thirty marks more in mathematics than what she got in science. Science यानी कि Pranita ने जो है ये Math है और ये Science है, अगर उसको Science में एक्स मार्क्स मिले हैं तो Math में से एक्स प्लस का तीस मिले हैं, ये इसने कहा है। Her math marks are sixty percent of the sum of maths and science marks, what is what are the what are her science marks. यानी कि इसने क्या कहा कि जो, जो Math में जो मार्क्स मिले हैं वो एक्स प्लस का थर्टी वो बराबर दे रखा है Science प्लस का Math के मार्क्स के सिक्सटी परसेंट के बराबर, सिक्सटी बाई हंड्रेड के बराबर ये दे रखा है। तो इसे सोल्व, सोल्व करेंगे तो ये जाएगा, अ, दो तिया छः और दो पंजे दस, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच एक्स प्लस का पाँच तिया पंद्रह डेढ़ सौ, इस कल टू में तीन दूनी छः एक्स प्लस का तीन तिया नौ नब्बे, इसको मैं इधर भेजूंगा तो मेरे पास कितना जगह एक्स और इसको मैं इधर भेजूंगा तो कितना जगह साठ इस कल टू में, यानी कि उसे जो Science में मिले हैं वो साठ मार्क्स मिले, Math में जो मिले वो नब्बे मार्क्स मिले हैं, यानी कि ऑप्शन जो इसका डी है वो इस क्वेश्चन का करेक्ट है। चलिए एक बार इसको देखते हैं, थोड़ा सा शॉर्ट करके देखते हैं। एक्चुअली एग्जामिनर ने मुझे क्या कहा कि जो मैथमेटिक्स में मार्क्स मिले हैं वो Science और Math के सम के सिक्सटी परसेंट के बराबर है। अगर मैंने इन दोनों के मार्क्स मांगे, माना कि इन दोनों के मार्क्स का सम हंड्रेड है, तो Math में कितने आएंगे सिक्सटी, तो Science में कितने आएंगे इसके फोर्टी। अगर इन दोनों का सम कितना है हंड्रेड है, तो जो Math में आए हैं वो सिक्सटी परसेंट आए हैं, क्योंकि इन दोनों के सम का सिक्सटी परसेंट है तो टोटल कितना हंड्रेड है, हंड्रेड का सिक्सटी परसेंट निकालूंगा तो Math में कितने मिलेंगे सिक्सटी, तो Science में कितने मिलेंगे फोर्टी, तो इन दोनों का डिफरेंस कर लेते हैं, तो बीस तिया साठ और बीस दूनी चालीस, यानी कि Math में अगर तीन नंबर मिले हैं तो Science में उसे दो नंबर मिले हैं, बट ये तो रेशियो है, इन दोनों का डिफरेंस देखा तो डिफरेंस कितना आ रहा है वन, बट एग्जामिनर ने कहा इनका जो डिफरेंस है वो डिफरेंस होना चाहिए तीस मार्क्स का, तो इसे किस नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तीस से, जिससे इसे मल्टीप्लाई करना उसी हिसाब से मल्टीप्लाई करने, तो साठ मार्क्स तो Science में आएंगे और नब्बे मार्क्स तो उसके किस में आएंगे आपके Maths में आएंगे। और एग्जामिनर ने मुझसे पूछा है Science में कितने मार्क्स आएंगे, यानी कि ऑप्शन डी जो होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।